ओके जी hello everyone welcome to eLog ACADEMY ठीक है, देखो measure theory and RIEMANN INTEGRATION हमने आठ दस क्वेश्चंस का आपको असाइनमेंट मिल गया होगा, ठीक है, हम तो ये इस पर वही डिस्कस करेंगे, ठीक है। इससे पहले जो एक इंपॉर्टेंट बात है वो आपको पता रहनी चाहिए। इस बार से IITJAM में, IITJAM में 2022 से, ठीक है, गेट में, गेट में तो ये टॉपिक आता है और गेट और नेट में ये दोनों आता है, ठीक है, गेट और नेट में दोनों हमेशा से आता है, मतलब RIEMANN INTEGRATION गेट और नेट दोनों में आता है। इस बार IITJAM में भी उन्होंने कष्ट कर दिया हमारे ऊपर कि भाई अभी वो हमें वो टॉपिक मतलब IITJAM में भी RIEMANN INTEGRATION देंगे। RIEMANN INTEGRATION को पढ़ने का तरीके बहुत सारे हो सकते हैं और RIEMANN INTEGRATION काफ़ी अच्छा खासा हैवी हेल्दी टॉपिक हो सकता है, मज़ा भी उतना ही आ सकता है, <laughs> ठीक है। लेकिन IITJAM 2022 के लिए ना जो अंदाज़ा कह रहा है वो दो क्वेश्चन के करीब कम से कम होंगे और ऊपर नीचे कुछ होता है तो सबके लिए नया होगा, मेरे लिए भी नया होगा, <laughs> ठीक है। फर्स्ट टाइम IITJAM में ये, अ, RIEMANN INTEGRATION अब आ रहा है, ठीक है। अब देखो दो क्वेश्चन कहीं भी हो, चाहे चार से मतलब पाँच नंबर मैं कह देता हूं, ठीक है, किसी भी एग्जाम में हो, हर एग्जाम में ये इंपॉर्टेंट होते हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट बात क्या होती है, इससे भी, इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात क्या होती है, हमें एग्जाम में जो क्वेश्चन करना होता है, हमें जो, हम जो एग्जाम में जो क्वेश्चन करेंगे ना, एग्जाम में वो नहीं जीतेगा जो उस क्वेश्चन को कर देगा, या फिर, अ, वो कहीं नहीं जीतेगा जो इस क्वेश्चन को कर देगा, <laughs> ठीक है। जीतेगा वो जो इस क्वेश्चन को, जीतेगा वो जो इस क्वेश्चन को जल्दी कर देगा, उसकी स्पीड, उसकी स्पीड, उसकी जो स्पीड होगी ना वो ज्यादा तेज होगी क्वेश्चन को करने की, ठीक है। <clears throat> RIEMANN INTEGRATION को करने का ना वही एक शॉर्टकट तरीका है, मेजर थ्योरी। <laughs> बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, बड़ी रोमांटिक बात है इनफैक्ट अब, कि RIEMANN INTEGRATION को मेजर थ्योरी से करना ना आसान काम नहीं है, पहली बात। दूसरी बात, मेजर थ्योरी कोई पढ़ाता नहीं है, ठीक है, अ, हम भी नहीं पढ़ाते <laughs> जब कोई नहीं पढ़ा रहा तो भाई हम क्यों पढ़ाएँ, ठीक है। तीसरी बात, मेजर थ्योरी को मैं भी नहीं पढ़ाऊंगा, फिर मैंने ऐसी लिख रखा मैं पढ़ाऊंगा नहीं, लेकिन मैं जो आपको बताऊंगा ना मेजर थ्योरी की जितनी हेल्प मैं बताऊंगा, उससे जो हमारे RIEMANN INTEGRATION के जो हमारे जो आगे मैं इस असाइनमेंट में जो क्वेश्चन लेके आ रहा हूँ वो क्वेश्चन हमारे सारे हो जाएंगे इससे। तो अंदाजा ये है कि इस बार IITJAM का एग्जाम हो तो भी आप उसको मेजर थ्योरी से करोगे, IITJAM का कोई भी एग्जाम हो तो मेजर थ्योरी से करोगे। हाँ, और अगर फिर ये होता है, ये, ये वाले जो बच्चे हैं बेचारे और ये जो बच्चे हैं, ठीक है, 2022 में दो कभी दो, उनके लिए तो ये हमेशा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब IITJAM वालों के लिए एक अलग अलग दुनिया आ गई है ना इस क्वेश्चन RIEMANN INTEGRATION के साथ, ठीक है, पहली चीज। उप्स, दूसरी चीज देखो, IITJAM वालों के लिए, क्योंकि उन लोगों ने वेक्टर अलजेब्रा तो हटा दी और रीमान बढ़ा दिया, तो वो जो वेक्टर अलजेब्रा है ना वो चारों में इक्वल बांटते हैं या नहीं बांटते हैं, ये अभी किसी को नहीं पता। मतलब कहने का मतलब समझ रहे हो, मतलब दस नंबर का हमारा वेक्टर अलजेब्रा आता है तो वो दो दो नंबर और हर सब्जेक्ट में इक्वली डिवाइड करेंगे या किसी एक सब्जेक्ट में कि भाई लीनियर अलजेब्रा में और पाँच नंबर बढ़ा दिए, ओडी में पाँच बढ़ा दिए या इंटीग्रल कैलकुलस में बढ़ा दे, मतलब किसी में भी बढ़ा सकते हैं, वो अभी कुछ श्योर नहीं है उनका IITJAM वालों का। तो हमारे पास ये जो है ना, ये जो RIEMANN INTEGRATION के दो टॉपिक हैं, ऐसे में और ज़्यादा कारगर होंगे। मेरे को ऐसा लगता है दो से ज़्यादा भी आ सकते हैं क्वेश्चंस, ठीक है, मेरे अंदाजे से। लेकिन क्या है कि एक ही टॉपिक है, फर्स्ट टाइम आ रहा है, हो सकता है अब वो लोग ये भी सोचें कि फर्स्ट टाइम में क्यों इतने क्वेश्चन डालने <laughs> ठीक है, कह रहे तो बाद में पता चलेगा हमें। दूसरी चीज़, हमारा जो गोल या ध्यान रहना चाहिए IITJAM की तरफ, इस बार वाले IITJAM में बैठने वाले हो तुम दो चार पांच दिन में, ठीक है, हमारा काम, हमारा टारगेट इस चीज़ पर नहीं होना चाहिए कि हम उन क्वेश्चंस को करें जो हम पढ़कर जा रहे हैं। एग्जाम जब होता है ना, देखो एग्जाम जिसने भी दिया है, मैंने तो कई बार दिए हैं, मैं तो कई बार कई सारे एग्जाम्स में बड़े कैपिटल लेटर्स में फेल हुआ हूँ <laughs> ठीक है। तो उस एक्सपीरियंस से मेरे को जो, मेरा जो फेल होने का जो एक्सपीरियंस है पिछले चार पांच साल का टीचिंग का, उससे अगर मैं आपको बताऊं ना, हम पहली चीज, हम जो पहली चीज हम एग्जाम में बैठते हैं ना, हमारा माइंड, माइंड गेम खेलता है हमारे साथ, ठीक है। माइंड कैसे गेम खेलता है, जो चीज आप पढ़ के जा रहे हो ना, आपको लग रहा है कि आप वेक्टर स्पेस पढ़कर गए हो, वेक्टर स्पेस अच्छे से आता है, लेकिन क्वेश्चन उसका डिफिकल्ट हो सकता है, बिलीव मी, उसका क्वेश्चन डिफिकल्ट हो सकता है, वेक्टर स्पेस का भी ऐसा क्वेश्चन आ सकता है जो पंगा कर दे, ठीक है। तो रेदर देन थिंकिंग कि जो मैं अच्छे से करके जा रहा हूं वही करूंगा, समझ रहे हो कि जो मैं अच्छे से करके जा रहा हूं ना वही करूंगा मैं, तो इससे अच्छा होगा आपके लिए कि आप इजी क्वेश्चंस को पिक करो, इजी इजी क्वेश्चंस को ढूंढो, रेदर देन आपके अच्छे टॉपिक्स, वो क्वेश्चन ढूंढो जो इजी क्वेश्चंस हैं। पूरे एग्जाम में IITJAM में ए, बी और सी, मान लो तीन, तीन सेक्शंस हैं, आप ऐसा नहीं कर सकते आप उसी एक क्वेश्चन पर स्टक हो जाओ या उसी जगह रुक जाओ, ठीक है, कि आपको ऐसा लगे कि भाई, अ, मैं तो इसे पढ़ के आया हूं और अब मैं इसे करके मानूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए मैं करके मानूंगा, उस चंपा को इंप्रेस करूंगा जो स्माइल कर रही है, ठीक है। <laughs> प्रॉब्लम यही होती है। मेरे प्रीवियस जितने भी स्टूडेंट्स हैं ना, हर साल जब भी IITJAM का एग्जाम होता है वो आकर कहते हैं, IITJAM, JRF, GATE के स्टूडेंट हों, वो आकर कहते हैं सर वो जो आप बोल रहे थे ना कि पहले इजी इजी क्वेश्चंस को टिक करो, मेरे से वही गड़बड़ हो गई, मैं एक ऐसे क्वेश्चन में उलझ गया, एक दो ऐसे क्वेश्चन में पकड़ा गया, मैं उलझ गया जहां मैंने उसमें टाइम दे दिया, और अगर उस क्वेश्चन में टाइम ना देता तो मजा आ जाता। समझ रहे हो ये चीज में कितनी इंपॉर्टेंट, मतलब ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये। अब आप समझोगे इसे एग्जाम के बाद, आप जब आओगे ना कि सर ये तो बहुत ईजी था, एग्जाम इसलिए नहीं रहता है कि भाई आपने कोई क्वेश्चन छोड़ दिया या आपसे कोई क्वेश्चन, अ, मिस हो गया, आपने पढ़ाई कम करी थी, इसलिए आपके एग्जाम में गड़बड़ नहीं होती है। एग्जाम में गड़बड़ कब होती है? जब आपको जो चीज इजीली हो जाती, आप उस तक पहुंचते ही नहीं। क्वेश्चंस हो जाते हैं साठ, फर्स्ट क्वेश्चन से कर देते हो गेम खेलना शुरू, चंपा पुष्पा को भी देखते हो, स्ट्रेस भी लेते हो, टेंशन भी लेते हो, और फिर कौन से आईआईटी में जाने ये भी सोच रहे होते हो एग्जाम में। समझ रहे हो, ये पंगा है, ये ये गंदा खेल हो जाता है। हमारा जो टारगेट है ना, हमारा जो गोल है, सिर्फ इस चीज में रहे एग्जाम के टाइम पर कि हम पहले इजी क्वेश्चंस को टिक करें, चाहे पहले एक क्वेश्चन ना हो रहा हो, दो ना हो रहा हो। पता है होता क्या है, मैं जब एग्जाम में बैठा बैठा होता हूँ ना, जब मैं कैपिटल लेटर्स में कई बार फेल हुआ हूँ, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ ऐसा होता है। मेरे साथ क्या हुआ कि फर्स्ट क्वेश्चन मेरे को नहीं आता, ठीक है, सेकंड क्वेश्चन मेरे को नहीं आता, थर्ड क्वेश्चन मैं तो था ही टॉपर, मेरे को नहीं आता, फोर्थ क्वेश्चन मैं बहुत इंटेलिजेंट था, <laughs> मेरे को नहीं आता, ठीक है। अब समस्या पता है क्या हुई, मेरे जो दिमाग की जो मेंटेलिटी थी ना, मेरे दिमाग की मेंटेलिटी कहती यार विश्वास, चार क्वेश्चन हो गए, तेरे को कुछ हो नहीं रहा, पांचवा तो तुझे करना ही करना है। I was like कि नहीं भाई, अब मैं पांचवा तो करके मानूंगा, क्योंकि चार में तो मैं पहले ही फेल हो गया, समझ रहे हो, चार क्वेश्चन में तो मैं गया, चार क्वेश्चन एक उसने पूछ लिया पता नहीं क्या, एक फलाना ढिमकाना, मैंने चार के चार क्वेश्चन गए, पांचवे में I was like कि नहीं, अगर ये क्वेश्चन नहीं होता है तो फिर तो बहुत गड़बड़ हो जाएगी, अभी तो मैं करके ही मानूंगा। अब देखो लक देखो, वो जो फिफ्थ क्वेश्चन था वो मेरे बहुत इजी, बहुत फेवरेट टॉपिक, उस इजी टॉपिक से पूछ लिया, ईजीएस्ट लीनियर अलजेब्रा का वेक्टर स्पेस। मैं और खुश, मैं कहा एक तो फिफ्थ क्वेश्चन है, पहले चार मैंने करे नहीं है और वेक्टर स्पेस में पढ़कर भी आया हूं, अब इसको तो मैं गलत नहीं करूंगा। अब उसने भी वेक्टर स्पेस से पता नहीं कितने बड़े बड़े मैट्रिक्स दे दिए, चार बाय चार का मैट्रिक्स दे दिया मान लो कोई, चार बाय चार के मैट्रिक्स के साथ अब वो गेम खेलने लग गया, ठीक है, चार बाय चार मैट्रिक्स की उसने सब कुछ निकलवा दिया मेरे से एक ही क्वेश्चन में, रैंक पैंक जो भी है। अब यहां सीन हो गया, यहां गड़बड़ हो गई, क्योंकि मेरे साथ तो ये चल रहा था ना कि चार क्वेश्चंस तो हुए नहीं मुझसे। अब मैंने अपना सारा गुस्सा पांचवें क्वेश्चन पे निकाला, और पांचवा क्वेश्चन क्या कर रहा था, पांचवा क्वेश्चन वेट कर रहा था कि भाई अभी मुझे स्किप कर दे, अगले पे चला जा, अभी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, मुझे ये करना चाहिए था। लेकिन हुआ क्या, मैं उस पांचवें क्वेश्चन में ऐसे अड़ गया। यहां चार क्वेश्चन में टाइम देकर आया हूं मैं, बाय the way, जब मैंने चार क्वेश्चन छोड़े हैं ना, तो चार क्वेश्चन में टाइम दिया तीस सेकंड से साठ सेकंड, उसको पढ़कर रिजेक्ट करने में चार मिनट यहां तक खराब करे, फिर पांचवें क्वेश्चन को सॉल्व करने बैठा कि नहीं इसे करके ही मानूंगा, सात से आठ मिनट गए, आठ चार बारह मिनट हो गए। अब एक टाइपिंग मिस्टेक या वैसी कोई गड़बड़ हो गई तो अब उसको फिर दोबारा शुरू कर दिया। पंद्रह से बीस मिनट में एक क्वेश्चन एक या दो नंबर का। समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूं? अगर नहीं समझ रहे हो, ये सारी बातें नहीं समझ में आ रही हैं तो एग्जाम के बाद आएंगी, मुझे पता है आती हैं, सबको समझ आती हैं, मुझे भी आई थी एक दिन। <laughs> ठीक है, गेम सिर्फ इतना सा है, अगर तुम समझ पा रहे हो तो इजी क्वेश्चंस को पकड़ लेना प्लीज। पूरे एग्जाम में साठ क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन से लेके साठ क्वेश्चन तक पहुंच जाओ।
इजी इजी क्वेश्चन करते चलो, इजी इजी क्वेश्चन करते चलो, ना तो गला सूखेगा ना दिमाग सूखेगा, पानी की बोतल ऐसी भरी की भरी रहेगी जो पास रख के बैठे हुए हो, आराम से पानी पीते रहोगे। एक से साठ क्वेश्चन में ही ऐसे पंद्रह से बीस क्वेश्चन मिल जाएँगे जो इजी इजी हो जाएँगे, तुम्हारा IITJAM क्वालिफाई हो जाएगा इसी में। फिर उसके बाद आना तुम वापस कि भाई हाँ अब हमारे पास दो घंटे रह गए, इजी इजी हमने कर लिया, अब उन क्वेश्चंस को पकड़ो जिनका difficulty level on the scale of one to five three है या थ्री पॉइंट फाइव है, अब हम उन्हें कर देंगे। ओडीई का कोई क्वेश्चन है, हमें पता है हो जाएगा, लेकिन लेंदी है, समझ रहे हो, variation of method of variation of parameter से क्वेश्चन आ गया, सबको आता है वो क्वेश्चन, उसमें कोई तुम कोई तीर मार का थोड़े ही हो भाई, आई आई टी वाली बात तो आई नहीं, समझ रहे हो। मैथमेटिक्स <clears throat> मैं बोलता हूं लेक्चर्स में कि मैथमेटिक्स मेरे हिसाब से, मेरी जो फिलॉसफी जितना मैंने सीखा है, तीन स्टेप्स का गेम है, लैंग्वेज, थिंकिंग, प्रैक्टिस, इन तीन का गेम है, ठीक है। एग्जाम से पहले आपके पास प्रैक्टिस इतनी हो कि वहां एग्जाम में आप कोई नया क्वेश्चन ना ट्राई करने बैठ जाओ, आप अपने थ्योरेटिकल वाले क्वेश्चन को ना आजमाने लग जाओ एग्जाम में कि नहीं मैं तो ये पढ़ के आया था, फॉर्मूला भी मेरे को ध्यान है, अब मैं करने लग जाऊंगा। वो method of variation of parameter वाला भी जिसमें सिर्फ एक फॉर्मूला है ना, वो भी गड़बड़ा जाएगा फिर एग्जाम में, अगर सिर्फ ये प्रैक्टिस होगी। इसलिए वहां पर ये भी मैटर करता है, ऑब्वियसली हर जगह मैटर करता है। ये भी मुझे ऐसा लगता है कई बार क्वेश्चन की ना लैंग्वेज ही नहीं पकड़ में आती है। वो RIEMANN INTEGRAL पूछेगा किसी, अ, डोमेन में या किसी में हम क्वेश्चन करेंगे तो वो क्वेश्चन ही नहीं समझ में आएगा कई बार तो, और लेकिन उसको क्या करेंगे कि हमने तो RIEMANN INTEGRATION पढ़ा हुआ है। जब ये चीज आती है ना दिमाग में, जब मेंटेलिटी ऐसी हो जाती है कि नहीं भाई हमने तो पढ़ा हुआ है, हमने तो किया हुआ है, फिर बेड़ा गर्क हो जाता है। हमेशा go for first easy questions, relax, breathe, देखा जाएगा बाद में। एक से वो पचास, चालीस, साठ क्वेश्चंस जितने भी आ रहे हैं आपके एग्जाम में, जिस भी एग्जाम में, पहले उन क्वेश्चंस को टैकल करो जो इजी क्वेश्चंस हों। एक से दस में से तीन चार तो इजी होंगे, दो तीन तो, दो तीन क्वेश्चन तो इजी होंगे, उन्हें कर दो। दस क्वेश्चन भी कर दोगे तो दस दूनी बीस मार्क्स, मतलब तुम जो क्वालिफाइंग मार्क्स होते हैं ना पच्चीस से तीस, अगर तुम पंद्रह बीस क्वेश्चन करते हो तो तुम क्वालिफाई तो ऐसे हो जाते हो। इजी इजी क्वेश्चन ढूंढो जो इजीएस्ट क्वेश्चन है। अगर RIEMANN के चार क्वेश्चन आते हैं ना, आई गारंटी यू एक से दो क्वेश्चन इजी होंगे। अगर दो क्वेश्चन आएंगे RIEMANN के तो एक क्वेश्चन बिल्कुल इजी होगा। तो एक क्वेश्चन तो करो कम से कम शॉर्टकट से, जल्दी से फट-, फटाफट कर दो, ठीक है। मतलब मैं तो बस यही कह रहा हूं कि इजी पहले करो, टिपिकल्स को बाद में छोड़ दो, फिर मॉडरेट लेवल पे, फिर उस पे। और आपके गोल हो सकते हैं, आपका तरीका हो सकता है, किसी को कोई सेक्शन ए में पहले जाना चाह रहा है, सेक्शन बी में पहले जाना चाह रहा है, या सेक्शन सी में पहले जाना चाह रहा है। इन चीज़ों में मैं आपको फिलॉसफी, आपकी थिंकिंग नहीं बदलना चाह रहा, ठीक है जी। अब हम शुरू करते हैं जो इंपॉर्टेंट गेम है, जो इंपॉर्टेंट खेल है ना, हम वो शुरू करते हैं, ठीक है। क्या है भाई इंपॉर्टेंट गेम? इंपॉर्टेंट गेम है, उप्स इतनी बड़ी इरेजर हो गई, ओहो चार लाख रुपए के फायदे, ठीक है। गेम शुरू करते हैं।